नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो दोस्तों कल हमने Nifty BANKNIFTY के लिए हमने एक्सपायरी का सोचा था, एनालिसिस किया था और काफ़ी कुछ टर्नआउट होता हुआ दिखा भी का, मतलब एटलीस्ट कुछ समय के लिए। तो जैसा मैंने आपको कहा कि जैसे आप देख रहे हो ना यहाँ पर कि मार्केट में काफ़ी अजीब से वोलेटिलिटी वाला माहौल बना हुआ है। जैसे कि मार्केट ने, जैसा हमने सोचा था कि बस यहाँ से ये लो मार्केट रिटेस्ट करेगा अराउंड फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास का हमने सोचा था कि मार्केट, I am sorry मैंने स्क्रीन शेयर नहीं करा। हाँ, तो मैं कह रहा था कि हमने BANKNIFTY के लिए एनालिसिस किया था, ठीक है। BANKNIFTY के लिए हमने ये सोचा था कि यार यहाँ से ना ये फोर्टी सिक्स थाउजेंड वाला ये जो लेवल है, ये मार्केट यहाँ से इस लो को रीटेस्ट कर सकता है और मार्केट ने लो को रीटेस्ट किया भी है, बहुत अच्छे तरीके से मार्केट ने इस लो को रीटेस्ट किया, इसके नीचे भी गया मार्केट, लेकिन इमीडिएटली मार्केट फिर अपसाइड पर टर्न हो जाता है, ठीक है। तो ये दिक्कत जो आ रही है ना, ये आपको हर जगह दिखाई दे रही होगी, बार बार आपको चार्ट्स पर यही दिक्कत दिखाई दे रही होगी, मार्केट नीचे आ रहा है लेकिन अपसाइड पर चले जा रहा है बार बार, ठीक है। मार्केट कंटिन्यूसली एक साइड पर ट्रेंड नहीं दे पा रहा है, मार्केट कंटिन्यूसली एक साइड पर ट्रेड नहीं कर पा रहा है, ये दिक्कत आ रही है अभी, ठीक है। ये आपको दिखाई दे ही रहा होगा, ये तो कुछ ऐसे बताने जैसी बात है नहीं वैसे, ठीक है। ये हम डिस्कस भी कर रहे हैं काफ़ी दिन से, और हमने ये भी, मैंने ये भी कल आपसे कहा था कि हमारा यही रहेगा मार्केट में कि यार हम एक ट्रेड या एक या दो ट्रेड प्लान करेंगे कि हमारे एनालिसिस के हिसाब से कि बॉस यहाँ से एक ट्रेंडिंग मूव आना चाहिए, और अगर मार्केट में वैसा कुछ ट्रेंडिंग मूव आता है तो ठीक है, नहीं आता तो फिर कोई बात नहीं, हम देखेंगे बाद में, मतलब बार बार ज़्यादा ट्राई नहीं करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे मार्केट ने कंप्लीटली एक डाउन साइड मूव भी दिया, अप साइड मूव भी दिया, और फिर मार्केट ने यहाँ कहीं पे बीच में कहीं पे क्लोज किया। अब आप डेली जो चार्ट है उस पर जाकर देखोगे अगर, तो आपको ये समझ आएगा कि देखो यहाँ पर ये किस तरीके का फिर से ये इस दिन जैसा कैंडल मार्केट ने फिर से बना दिया, ठीक है। मार्केट बेसिकली ऐसा लग रहा है कि आ, स्ट्रगल कर रहा है, या तो किसी न्यूज़ के लिए स्ट्रगल कर रहा है, किसी चीज़ के लिए वेट कर रहा है, क्योंकि बार बार मार्केट डाउन साइड पर आ रहा है लेकिन प्रॉपरली मार्केट फॉलो अप नहीं दे पा रहा है, प्रॉपरली मार्केट होल्ड नहीं कर पा रहा अपने लेवल्स को, ठीक है। मार्केट जब जब नीचे आ रहा है मार्केट में बाइंग आती हुई दिखाई दे रही है, जब जब मार्केट में, और अगर जैसे आप यहाँ पर देखोगे कि अगर मार्केट में सेलिंग प्रेशर आना होता तो यहाँ से मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर इस तरीके से आता, ये कैंडल बना देता, ठीक है। फिर से मार्केट में एक दो दिन होल्ड करता मार्केट, फिर से एक इस तरीके का मार्केट ब्रेक दे देता, लेकिन बार बार मार्केट ना इस सपोर्ट जोन को बार बार होल्ड कर रहा है, बार बार यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। जैसे ये आ, अभी पिछले तीन दिनों मार्केट दो बार कर चुका है ये, ठीक है। तो अभी हम यही फिर से देखें, हम जो हमारी एक्सपेक्टेशन है मार्केट से, हम मार्केट में वही रखेंगे एक्सपेक्टेशन। कल Nifty में एक मोमेंटम मुझे लगता है कि कल के दिन हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि मार्केट में एक डाउनफॉल आया, फिर ये फिर से एक मार्केट ने डोजी यहाँ पर बना दिया है, ठीक है, एक शार्प यहाँ पर डोजी यहाँ पर बनाया है। तो इस डोजी का हाई और लो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, <clears throat> हो जाएगा।
ठीक है। तो अगर मार्केट फिर ये हाई के ऊपर ट्रेड करने लगता है तो मतलब ये 50 डीएमए जो है, ये 50 डीएमए है, इसके ऊपर मार्केट ट्रेड करना शुरू कर देगा फिर से मार्केट, ठीक है। अगर इसके लो के नीचे ट्रेड करता है तो हमारा जो व्यू है मार्केट में वो अभी भी सही चल रहा है कि हाँ यहाँ से मार्केट नीचे जा सकता है। तो बेसिकली अगर कोई भी बेरिश ट्रेड अगर आप संभाल पाए होंगे आज भी, ठीक है, मार्केट में, क्योंकि मार्केट में ये एक्सटेंसिव वोलेटिलिटी आप देख रहे हैं कि यहाँ से जो हमने सोचा था कि मार्केट ने एक अच्छा डाउन साइड दिया है, यहाँ पर मार्केट ने ओपन भी एक मुझे देखिए यहाँ पर दिखा मुझे कि हाँ मार्केट यहाँ से एक गैप अप ओपनिंग दिया है मार्केट ने, लेकिन अपसाइड पर मार्केट सस्टेन नहीं कर पा रहा था, तो यहाँ से मार्केट में फॉल एक वाजिब था कि हाँ आ सकता है। लेकिन फिर से ये जो ये मूव है ना, यहाँ पर इन कई लोगों को, जिन लोगों ने यहाँ पर मार्केट में सेल किया होगा ना, उन लोगों को मार्केट ने निकाल दिया होगा यहाँ से। जैसे यहाँ पर जिन लोगों ने अपना पोजीशन बनाया होगा, यहाँ से मार्केट फिर से उसी जगह पे यहाँ पर कहीं पर जिन लोगों ने पोजीशन बनाया होगा वापस मार्केट उसको टच किया है आज। तो जो ब-, जो लोग नहीं, जो लोग ये ट्रेलिंग फॉलो करते हैं मार्केट में, वो ऑलरेडी निकल चुके होंगे अभी, ठीक है। तो यही मा-, मार्केट में प्रॉब्लम आ रही है कि जो बंदा अपनी ट्रेड में आ, मतलब कुल मिला के ट्रेडर्स जो हैं, जो मार्केट में बायर्स हो या सेलर्स हो, वो अपने ट्रेड के फॉलोअप नहीं देख पा रहे हैं, अपने ट्रेड में बड़े प्रॉफिट्स नहीं देख पा रहे हैं, ट्रेंड नहीं देख पा रहे हैं अपनी डायरेक्शन का, ठीक है। यही मार्केट में दिक्कत आ रही है। जैसे मार्केट में बार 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 यही चीज़ हो रही है, अप डाउन, फिर वापस डाउन आ जाना, फिर वापस अप चले जाना, फिर वापस नीचे आना, फिर वापस अप चले अप चले जाना, ठीक है। ये दिक्कत ट्रेड जितने भी ट्रेंड ट्रेडर्स हैं उनको आ रही होगी, ठीक है। तो अभी हमारा क्या यहाँ पर काम हो सकता है कि हम केवल सिंपल यही करेंगे कि बॉस जो प्रीवियस टाइम मार्केट में सपोर्ट था, आज के दिन वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, तो मार्केट में 21,900 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो यहाँ से एक मूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 22,000 तक, 22,000 से पहले ही, क्योंकि देखिए यहाँ पे 22,000 का रेजिस्टेंस भी है और ये गैप भी है यहाँ पर। अब ये गैप है और 22,000 का रेजिस्टेंस भी है, तो थोड़ा सा दिक्कत अपसाइड पर आ सकती है यहाँ पर। तो बहुत ज़्यादा दिक्कत मतलब अपसाइड पर तो मुश्किल सा ही दिखाई दे रहा है, लेकिन ये है कि डाउन साइड पर फिर से हम मार्केट में ट्राई करेंगे कि 21,800 के नीचे अगर मार्केट फिर से निकलेगा या twenty one eight fifty, seven fifty के नीचे मार्केट फिर से निकलेगा, जहां से ये मार्केट में एक price action बनना शुरू हुआ था, यानी ये जो बुलिश कैंडल है इसके बाद मार्केट ने जो होल्ड किया, इसके बाद ये जो ब्रेकआउट दिया, यहाँ से ये ट्वेंटी वन सेवन फिफ्टी से नीचे मार्केट में एक आपको डाउन साइड प्रेशर फिर से देखने को मिल सकता है, ठीक है। लेकिन वही मैं फिर से आपसे वही कहूँगा कि थोड़ा अपना क्वांटिटी संभाल के ट्रेड करना, पोजीशन साइज संभाल के ट्रेड करना, क्योंकि ये ना ये आ, ऐसा लग रहा है कभी कुछ समय से कि मार्केट ट्रेड करने जैसा बचा, मतलब लग नहीं रहा है काफ़ी टाइम से ट्रेड करने जैसा, ठीक है। जो लोग जिनको जिस जिस तरीके का जो लोग ट्रेड करते हैं उनको उस तरीके से पैसा नहीं मिल पा रहा होगा, ठीक है। <clears throat> अभी तो कुल मिला के अभी हमारा यही रहेगा कि अगर मार्केट इस डोजी को नीचे साइड पर ब्रेक करता है, इस इस डोजी को अप साइड पर ब्रेक कर रहा है या डाउन साइड ब्रेक कर रहा है, तो हम फिर डिसाइड करेंगे कि हाँ हमें किस तरीके का मार्केट में आगे आने वाले दिन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो कल के दिन थोड़ा सा अगर मार्केट मान लीजिए बीच में रहता है तो यहाँ पर तो फिर आप कोई भी ट्रेड प्लान मत करिएगा। यहाँ पर बहुत अच्छा हो सकता है कि आप स्ट्रैंगल स्ट्रैडल डाल दें और इन हाई लो के आपके स्टॉप लॉस हो जाएंगे और इसके बीच में आपका Nifty, आपकी एक्सपेक्टेशन रहनी चाहिए कि मार्केट इसके बीच में एक्सपायर कर जाए, ठीक है। ऐसा कुछ कुछ आप एक्सपेक्टेशन मार्केट से लगा सकते हैं, ठीक है। और BANKNIFTY की बात करी जाए तो फिर से मैं वही कहूँगा कि यहाँ पर भी ना मार्केट ने बहुत बड़ी रेंज बना दी है फिर से, और इस रेंज को जब तक मार्केट फिर से नहीं ब्रेक करेगा, अराउंड अप साइड पर कितना है forty forty six six hundred, forty six six hundred है, और डाउन साइड पर फिर से फोर्टी सिक्स थाउजेंड ले लीजिए, चलो अभी फोर्टी सिक्स थाउजेंड ले लेते हैं, ठीक है। देखिए रेंज तो काफ़ी, ये देखो ये बहुत बड़ी रेंज है, जाना around forty five forty five nine hundred के आसपास की है ये, लेकिन ये जोन हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा अभी। फोर्टी सिक्स थाउजेंड और फोर्टी फाइव नाइन हंड्रेड ये जो जोन है हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब मैं तो ये सोचूं, मतलब देखिए मेरे हिसाब से ना ये इस तरीके से भी हो जाना चाहिए कि फिर से आप यहाँ पर भी यही चीज़ लेके चलें कि ये वाला लेवल जो मार्केट में अराउंड फोर्टी सिक्स वन हंड्रेड, अब देखिए ना मैं यहाँ पर भी अगर मैं अगर बोलूँ आपको कि यार आ, आ, संकोच मुझे केवल इसी बात का है कि यहाँ पर ना मैं आपको वो भी नहीं बता सकता हूँ कि यार किस जगह पे, क्योंकि बहुत दूर है अभी, या तो एटलीस्ट हमें एक दिन वेट करना पड़ेगा डाउन साइड के लिए, जैसे हमने इस दिन के लिए किया था, याद है आपको। यहाँ से ये एक मार्केट ने एक अजीब सा बना दिया था, फिर उसके बाद मार्केट ने नेक्स्ट डे यहाँ कहीं पे क्लोजिंग दिया था, फिर उसके नीचे मार्केट ने, लेकिन उस दिन भी मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल जिग जैग होके फिर अप साइड डाउन साइड काफ़ी काफ़ी प्रॉब्लम वाली स्थिति सी लग रही है यहाँ पर कि अपसाइड पर तो ये समझ में आ रहा है कि फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड है लेवल एक हमें देखने को मिल सकता है। अपसाइड पर यहाँ पर एक मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर मैं फिर से चलो एक साइकोलॉजिकल नंबर ले लेते हैं, यही फोर्टी सिक्स थाउजेंड ही हम लेवल ले लेते हैं, ठीक है। इसके नीचे अगर मार्केट आता तो एक रिस्क लिया जा सकता है छोटा सा, फिर से यहाँ से एक रिस्क मार्केट में प्लान किया जा सकता है कि हाँ इसके नीचे अगर मार्केट आएगा तो हम देख सकते हैं। इसके बीच में बिल्कुल भी ट्रेड मत करिएगा, परेशान रहेंगे, मार्केट फिर से आ, वही गोते ही खाएगा, झूले ही झुलाएगा, फालतू कोई मतलब नहीं है, ठीक है। बैंक Nifty में twenty one twenty one nine hundred upside पर, और लेकिन ये अपसाइड पर भी मैं उतना नहीं अप ट्रेंड बड़ा अपसाइड मूव नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। उसका रीज़न यही है कि भाई ये गैप है एक तो, ठीक है, यहाँ पर ये गैप पेंडिंग है, ठीक है, और दूसरा ट्वेंटी टू थाउजेंड का लेवल भी है, जो कि Open Interest पे आप देखोगे ना तो सबसे ज़्यादा अभी Open Interest यहीं पर खड़ा हुआ है, ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास सबसे ज़्यादा Open Interest खड़ा हुआ है। BANKNIFTY देखेंगे तो आज का Open Interest अब जो बना है वो सबसे ज़्यादा बना है फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड पर, ठीक है, और डाउन साइड पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड, तो फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड भी एक तरीके से हम लेवल ले सकते हैं, ठीक है।
फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड ये लेवल अराउंड आप ले सकते हैं, ठीक है। ये लेवल मार्केट अगर निकालेगा तो पहला है कि फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड के आसपास मार्केट आएगा, वहाँ रेजिस्टेंस लेगा, ठीक है। एक ये जोन मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ से ना ये आ, ये वाला जो जोन है, ये वाला, ये जो जोन दिखाई दे रहा है अराउंड फोर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड से लेकर सिक्स हंड्रेड वाला ये जो जोन है, ये अगर मार्केट सस्टेन कर जाएगा ना, मार्केट अगर टिक जाएगा यहाँ पर, ठीक है, टाइम निकाल देगा, तो फिर मार्केट में आपको बड़े टारगेट फिर से देखने को मिलेंगे, क्योंकि बार बार मार्केट ना इसी जोन पे हिट कर रहा है। जैसे यहाँ पर आप जाएंगे बार बार, यहाँ पर फिर से जैसे यहाँ पर हिट किया, फिर यहाँ पर हिट किया, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर ऑलमोस्ट आज भी मार्केट ने हिट किया है इसको। और डाउन साइड पर देखेंगे तो ये फोर्टी सिक्स थाउजेंड वाला जो जोन है ये मार्केट दो बार हिट कर चुका है, ठीक है। तो अप साइड पर ये वाला जोन और डाउन साइड पर ये वाला जो जोन है forty six thousand one hundred, forty six thousand वाला, ये दोनों जोन बहुत इंपॉर्टेंट हो जा रहे हैं हमारे लिए। तो यहाँ से जब अप साइड पर अगर मार्केट निकलेगा या डाउन साइड पर मार्केट निकलेगा तो हमें एक अच्छा यहाँ पर मूव देखने को मिल सकता है मे बी, ठीक है। लेकिन ऐसा हो गया है ना कि अभी कुछ भी कहने में ना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि यार ऐसा हो सकता है, ठीक है। <clears throat> लेकिन यही है कि हमारा फ़र्ज़ क्या है, हमारा फ़र्ज़ एक ही है कि जब हमें मार्केट में दिखाई दे कि एक जो लेवल हमने सोचा था उसके ऊपर या उसके नीचे मार्केट निकल रहा है, तो वहाँ पर एक छोटा ट्रेड प्लान कर लिया जाए, जाकि अगर मार्केट में मान लीजिए कोई ट्रेंड आ रहा है, आ जाए, तो हम उसे मिस ना करें, ठीक है। बस इतना ही हमारा काम है मार्केट में, और कुछ भी हमारा काम नहीं है। और <clears throat> और Nifty के लिए तो मैंने बता ही दिया आपको, ट्वेंटी वन एट हंड्रेड के आसपास का भी हम लेवल यहाँ पर ले सकते हैं, ट्वेंटी वन एट हंड्रेड के आसपास फिर से मार्केट ये स्विंग को टच करने की मार्केट कोशिश करेगा, उस मंशा के साथ हम सोच सकते हैं, ठीक है। लेकिन यही है कि थोड़ा सा क्वांटिटी संभाल के ट्रेड करना, बहुत कम पोजीशन साइजिंग अपनी संभाल के रखना, मतलब कम करके ही ट्रेड करना, क्योंकि यहाँ से ना मार्केट ये जिगजैग जिगजैग इस तरीके से नीचे आ सकता है। ऐसा नहीं होगा कि मार्केट सलंग इस तरीके से नीचे आ रहा है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर ये ये जो बुलिश कैंडल्स बनाई ना, यहाँ पर सपोर्ट ढूंढने की कोशिश करेगा, तो मे बी आपको थोड़ा तड़पा तड़पा के मार्केट नीचे आएगा, तो उसके लिए थोड़ा प्रिपेयर रहना। कॉल्स भी बेचे जा सकते हैं एक तरीके से कल के दिन, अगर अगर मार्केट मान लीजिए इस लो को मार्केट निकाल देता है अप साइड पर, यहाँ कहीं पे ओपन होता है मार्केट लो निकालता है, तो आप अपर आप कॉल सेल कर सकते हैं नाइन हंड्रेड एट फिफ्टी के अराउंड के कॉल्स बेच के बैठ सकते हैं, वो एक ठीक रहेगा मेरे हिसाब से। और अगर फिर से मार्केट आपके उसके लेवल के आसपास उसके ऊपर आ रहा है, क्लोजिंग प्राइस के ऊपर जा रहा है, तो यहाँ से एग्जिट कर जाइए, सिंपल सा है ये भी, ठीक है। एफ आई आई डेटा अगर आप देखते हैं तो F I I's in call और पुट दोनों बाय करे हैं, इंडेक्स फ्यूचर में सेलिंग करा है, ठीक है। तो ऑप्शन OI दोनों ही नेट OI जो है वो बेरिश है, ठीक है। नेट OI काफ़ी बेरिश यहाँ पर दिखाई दे रही है, और आ, आपको ये नहीं दिखाई दे रहा होगा, इसको मैं ठीक कर देता हूँ।
जो नेट Open Interest है, आ, आ, नेट जो Open Interest है यहाँ पर, मैं अपने आप को ही हाइड कर लेता हूँ उस, ठीक है। यहाँ पे जो नेट Open Interest है, ये वाला जो नेट फ्यूचर्स का जो Open Interest है, ये यहाँ पर अभी काफ़ी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। आज भी जो सेलिंग हुई है उससे थोड़ा सा और इंक्रीज होता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। <clears throat> और यहाँ पर जो फ्यूचर जो ऑप्शन OI है वो भी नेगेटिव ही दिखाई दे रही है। तो कुल मिला के अगर आप में से कुल कुल मिला के बात पूछेंगे तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि <clears throat> Nifty एक डोजी कैंडल बना रखा है। कल मे भी एक फेड की मीटिंग है आज जो यूएस में होगी, वो उसके अनाउंसमेंट के लिए वेट कर रहा है। किसके लिए वेट कर रहा है मार्केट? अभी डोजी कैंडल मार्केट ने बनाया है, तो अगर मार्केट लो क्रॉस करता है तो हम बेरिश ट्रेड्स अपना कंटिन्यू कर सकते हैं, नहीं तो अगर हाई क्रॉस करता है तो वहाँ से निकाल हमें निकल के और फिर कुछ और सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो कल का आज जो डोजी कैंडल आज बनाई उसका हाई और लो हमारे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर। और फिर मैं वही कहूँगा कि पोजीशन साइज़ अपनी संभाल के ट्रेड करना, क्योंकि मार्केट काफ़ी अनएक्सपेक्टेडली बिहेव कर रहा है, अजीब थोड़ा अजीब सा बिहेव कर रहा है। तो क्वांटिटी अपनी कमी रख के ट्रेड करना, पैसे बचाने के बारे में ज़्यादा सोचना, पैसे कमाने के बारे में कम सोचना, ठीक है। और इसी के साथ हमेशा की तरह हमेशा की तरह मैं यही कहूँगा कि वो उसके अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करो। अभी खासकर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आ, क्योंकि पैसे अगर आपके पास आ, मतलब कैपिटल अगर ख़त्म हो गया तो फिर उस टाइम पे यही दिक्कत आ जाती है कि यार जब मार्केट में ट्रेंड आएगा तो हमारे पास पैसा नहीं होगा, ठीक है। तो उससे बचने के लिए अपने आप को संभाल के ट्रेड करो, ठीक ठीक क्वांटिटी में ट्रेड करो, ज़्यादा एग्रेसिवली मत मार्केट में घुस जाओ कि नहीं यहाँ से एक मूव आएगा, क्योंकि जब मार्केट में एकदम से कोई ऑपोजिट मूव आएगा ना तो आपका पैसा वहाँ पर पोजीशन अगर बड़ी होगी ना तो लॉस बड़ा हो जाएगा और मार्केट फिर चांसेस हैं कि मार्केट मूव ही ना करे पूरे दिन, और आप उसी मोमेंट में बड़ा मोमेंट ढूंढते रहें और और ज़्यादा लॉस करता रहें करते रहें। तो उससे बचने के लिए पोजीशन पहले इनिशियली अपना संभाल के थोड़ा कम में ही ट्रेड करो, और जब मार्केट में ट्रेंड आएगा तो फिर पैसा तो बनेगा ही बनेगा, ठीक है दोस्तों। तो हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करो, and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.